Hello students, welcome again to learn with dritiman. हम लोग पढ़ रहे हैं hamara rajasthan क्लास एट्थ, तो जिसमें हमने टेंथ चैप्टर स्टार्ट कर दिया था लास्ट वीडियो में। तो मैंने सभी बच्चों से क्वेश्चन पूछा था कि rajasthan का पहला ग्राम न्यायालय कहाँ खोला गया है। तो मैक्सिमम वही बच्चे जो कि आंसर देते रहते हैं उन्हीं बच्चों ने आंसर दिया है, ठीक है। वेरी गुड सभी को जो भी रेगुलर बने हुए हैं। लेकिन देखिए, मैं हमेशा बोलती हूँ कि जो भी नए बच्चे जुड़ते हैं तो वो लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर दें। यहाँ पर हर चीज में पार्टिसिपेट किया करें, चाहे वो चैप्टर पढ़ाना हो, चाहे वो क्वेश्चन आंसर सीरीज हो, चाहे आप लोगों से मैं क्वेश्चन जो है वो चैप्टर से पूछूँ, ठीक है। तो यहाँ हर तरीके से आपका ही फायदा होगा। हमने दुर्गों के बारे में बात कर ली थी और अब हम मंदिरों के बारे में पढ़ेंगे। मंदिरों का विकास गुप्त काल से माना जाता है, जो गुर्जर प्रतिहार, गुहिल, चंदेल, राठौड़, परमार, सोलंकी, चालुक्य तथा पाल शासकों के समय भी होता रहा है। मंदिर में देवी देवता की स्थापना होती है। इनका निर्माण शिल्प शास्त्रों के नियमानुसार होता है कि किस जगह जो है वो देवी की प्रतिमा रखी जानी चाहिए, कहाँ पर परिक्रमा होगी, ठीक है। तो ये सभी चीजें जो है वो शिल्प शास्त्रों के नियमानुसार जो है इनका निर्माण किया जाता रहा। rajasthan के प्रमुख मंदिरों में निम्नलिखित हैं। तो सबसे पहले है मेवाड़ के प्रमुख मंदिर, ठीक है। ये पूरा ही पैराग्राफ इंपॉर्टेंट रहेगा। जगदीश मंदिर उदयपुर में है। सहस्त्रबाहु मंदिर या जिसे हम सास बहू मंदिर भी कहते हैं, कहाँ है? नागदा उदयपुर में है, ठीक है। तो यहाँ दो मंदिर मिलते हैं इसी मंदिर में, एक तो है बड़ा मंदिर जो कि सास ने बनवाया था और छोटा मंदिर बहू ने बनवाया था। अंबिका मंदिर जगत उदयपुर में है। श्रीनाथ जी का मंदिर नाथ द्वारा राजसमंद में है। श्री एकलिंग जी का मंदिर उदयपुर में है। ऋषभ देव का जैन मंदिर उदयपुर में है और श्री चार भुजानाथ मंदिर गणगौर राजसमंद में है, ठीक है। तो ये जो है मेवाड़ के प्रमुख मंदिर हैं जो आप याद रखें, इंपॉर्टेंट है। नोट्स बना रहे हैं तो बिल्कुल सभी लिखने हैं आपको। देलवाड़ा का ये जैन मंदिर है, देख लीजिए। फिर देखिए मारवाड़ के प्रमुख मंदिर, देलवाड़ा जैन मंदिर कहाँ पर है? आबू पर्वत सिरोही पर, ठीक है। तो ये मंदिर जो है वो दिखाया गया है। रणकपुर जैन मंदिर पाली जिले में है। किराड़ू का मंदिर बाड़मेर में है। और ओशिया के मंदिर कहाँ है? ओशिया के बहुत सारे मंदिर हैं, कहाँ है? जोधपुर में है। हाड़ौती के प्रमुख मंदिर, हिंदू मंदिर बाडोली रावत भाटा, शिव मंदिर भंडदेवरा बारा में, कसवा मंदिर कोटा में, कमलेश्वर महादेव बूंदी में, सूर्य मंदिर झालरापाटन झालावाड़ में। यहाँ हाड़ौती के ये प्रमुख मंदिर हैं। ये भी आप एज it is जो है वो नोट्स में लिखें यदि आप लिख रहे हैं। क्वेश्चन आंसर में तो मैं आप लोगों को करवाऊँगी ही। शेखावटी जयपुर के प्रमुख मंदिर आभानेरी मंदिर दौसा में, खाटू श्याम जी का मंदिर सीकर में है, गोविंद देव जी का मंदिर जयपुर में है।
मंदिर प्राय राजा महाराजाओं, रानियों, जागीरदारों, श्रेष्ठियों, जन सामान्य के स्त्री पुरुष के सहयोग से समय समय पर निर्मित होते रहे हैं, ठीक है। जैसे कि किसी राज्य के जो शासक हैं, राजा हैं, तो उन्होंने उस मंदिर को बनवाने के लिए दान जो है वो दिया, या कोई रानियाँ हैं उन्होंने दिया, जागीरदारों ने भी बनवाए, और कुछ जन सामान्य के लोगों ने जिस तरीके से जो है वो चंदा इकट्ठा करके जो है वो उस गाँव में एक मंदिर बनवा दिया। ऐसे जो है मंदिर जो है वो समय समय पर बनते रहे। मंदिरों के बाद देखिए मूर्ति कला। राजस्थान में वैष्णव, शैव, शाक्त आदि के साथ जैन धर्म के अनेक मंदिर और मूर्तियाँ प्रसिद्ध हैं। यद्यपि गुर्जर प्रतिहार, परमार, चौहान, गुहिल शासकों के संरक्षण में मूर्तियों से सुसज्जित मंदिर निर्मित करवाए गए, तथा भी प्रतिहारों का इसमें विशेष योगदान रहा। शैव धर्म के प्राचीन परंपरा में शिव के लिंग विग्रह व मानवीय प्रतिमाएँ बनाई गई। तो शैव धर्म को मानने वाले जो हैं वो शिव भगवान को पूजते हैं। इन मूर्तियों में महेश मूर्ति, अर्धनारीश्वर, उमा महेश्वर, हरिहर, अनुग्रह मूर्तियों को अधिक उत्कीर्ण किया गया। तो हैं तो ये सभी शिव की ही रूप, शिव के ही रूप। इन प्रतिमाओं का सौंदर्य अनुपम है। वैष्णव यानी कि विष्णु भगवान के, तो यहाँ पर इनके कई रूपों के जो मूर्तियाँ हैं वो बनने लगी। दशावतार, लक्ष्मी नारायण, गजलक्ष्मी, गरुणासीन, विष्णु आदि की मूर्तियों में वैकुंठ, अनंत, त्रैलोक्य, मोहन को बहुत खूबसूरती से उत्कीर्ण किया गया है। तो ये राजस्थान की बात हो रही है कि राजस्थान में विष्णु मंदिर, शिव मंदिर जो हैं और जैन धर्म के अनेक मंदिर मूर्तियाँ जो हैं वो अनेक शासकों के समय में बनते रहे, ठीक है। और सबसे ज्यादा प्रतिहारों ने जो है वो यहाँ पर निर्माण करवाया था मूर्तियों का। शाक्त देवालयों में महिषासुर मर्दिनी की मूर्तियों की प्रधानता है। ओशिया, वरमाण, ओशिया कहाँ है? जोधपुर में है ना। ओशिया, वरमाण, सिरोही में, झालरापाटन, चित्तौड़गढ़ आदि में सूर्य प्रतिमाएँ देखी जा सकती हैं। सिरोही क्षेत्र में बसंतगढ़ और आहड़ क्षेत्र से प्राप्त धातु की जैन प्रतिमाएँ, मीरपुर, आबू, देलवाड़ा जैन मंदिर, रणकपुर, चित्तौड़गढ़, ओशिया की जैन मूर्तियाँ विशेष उल्लेखनीय हैं। मूर्तियों में परिधान, आभूषण, केश विन्यास तथा विभिन्न मुद्राएँ मूर्तिकला की विशेषता है, ठीक है। फिर देखें यहाँ पर इस बॉक्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, मोलेला मूर्ति कला। तो राजसमंद जिले का जो मोलेला गाँव है ये मूर्ति कला के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। इनके कुम्हारों ने इस कला को विश्व स्तर पर पहचान दिलाई है। ये शिव पार्वती, पणिहारी, भैरव जी, हाथी, गणेश, ऊँट, घोड़ा, पुतली, हनुमान, तोता, चिड़िया, मोर, बांसुरी वाला, शेर, मगरमच्छ, मूसक आदि लोक देवी देवताओं और जानवरों से सज्जित मिट्टी की फड़ बनाते हैं। ये मोलेला मूर्ति कला के नाम से विख्यात है। मिट्टी की मूर्तियों को आग में पकाकर बनाने की कला को टेराकोटा कहते हैं, ठीक है। तो पूछा जा सकता है कि टेराकोटा कला कहाँ की प्रसिद्ध है, तो राजसमंद जिले की मोलेला गांव की। और टेराकोटा क्या है कि ये मिट्टी से जो मूर्तियां बनाई जाती हैं उसको टेराकोटा कहेंगे। हवेलियां, राजस्थान में वास्तु नियमों के अनुरूप हवेलियों का निर्माण हुआ, जिसमें जयपुर की हवेली जो है वो परंपरा सुप्रसिद्ध है। शेखावटी के श्रेष्ठियों ने इस परंपरा को अपनाया और हवेलियों का निर्माण करवाया। रामगढ़, नवलगढ़, मुकुंदगढ़, मंडावा, लक्ष्मणगढ़ की विशाल हवेलियां प्रसिद्ध हैं। जैसलमेर की सालम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली, पटवों की हवेली की नक्काशी अनुपम है। बीकानेर, फलौदी, करौली, भरतपुर, कोटा, उदयपुर की हवेलियां भी स्थापत्य कला के लिए अद्भुत उदाहरण हैं। तो कई बार एग्जाम में देखिएगा कि यहाँ पर ये पटवों की हवेली के बारे में तो पूछा भी गया है। कहाँ पर है ये? जैसलमेर में है, ठीक है। इसके अलावा रामगढ़, नवलगढ़, मुकुंदगढ़, मंडावा, लक्ष्मणगढ़, यहाँ पर भी बहुत बड़ी बड़ी हवेलियां बनी हुई हैं। छतरियां, राजस्थान के शासकों, सामंतों, श्रेष्ठी वर्ग आदि ने अपने पूर्वजों की स्मृति में जो स्मारक बनवाए वे छतरियां या देवल के नाम से जाने जाते हैं। तो राजस्थान के विद्यार्थी तो समझते हैं छतरियां क्या होती हैं, जो अदर स्टेट के हैं वो लोग नहीं जानते हैं। तो यहाँ पर समझ लीजिए कि जो शासक होते थे वो अपने पूर्वजों की स्मृति में स्मारक बनवाते थे, तो उनको छतरियां कहा जाता था। अलवर में जैसे मूसी रानी की छतरी फेमस है, करौली में गोपाल सिंह की छतरी, देखिए क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछा गया है। बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी है, रामगढ़ में सेठों की छतरी है, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये चौरासी खंभों की छतरी, इसमें खंभे जो है वो चौरासी हैं, ठीक है। कहाँ है? बूंदी की। गैटोर में ईश्वरी सिंह की जो है छतरी है, जोधपुर में जसवंत थड़ा है, उदयपुर में आयड़, जैसलमेर में बड़ा बाग की छतरियों की स्थापत्य कला अत्यधिक मोहक है। इन विशालकाय भव्य छतरियों को सुंदर नक्काशी एवं भित्ति चित्रण के माध्यम से अलंकृत किया गया है, जो इसकी स्थापत्य की कला में चार चांद लगा देता है। तो इसका मतलब क्या है, राजस्थान में हम देखें तो यहाँ आपको किले ही नहीं बहुत अच्छे तरीके से बने हुए मिलेंगे, बल्कि महल भी मिलेंगे। यहाँ पर जो है आपको मंदिर भी बहुत अच्छे तरीके से जो है उसमें कलाकारी की हुई होगी, हवेलियां भी मिलती हैं। यहाँ पर जो है वो देश विदेश से जो है वो लोग जो है यहाँ पर जो है अन्य राज्यों से भी देखने आते हैं और विदेश से भी यहाँ की जो है हवेलियां, छतरियां, ठीक है, किले जो है वो देखने के लिए आते हैं।
उसके बाद देखिए चित्रकला। राजस्थान में ऐतिहासिक काल से ही चित्रकला का संपन्न रूप रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये जो चित्र है किसका है? बनी ठनी का है, ठीक है। तो बनी ठनी जिनको हम भारत की मोनालिसा भी कहते हैं, और जो राजा सावंत सिंह थे उनके समय में किशनगढ़ शैली जो है उसका विकास होता है। सावंत सिंह जिनको नागरीदास के नाम से भी जानते हैं, तो उनके समय में एक चित्रकार था जो बहुत अच्छा जो है चित्रांकन करता था, ठीक है, और जिसने किशनगढ़ की चित्रकला को बहुत ऊंचाई पर पहुंचाया था। तो उसने सावंत सिंह और बनी ठनी इनका जो है चित्र जो है वो बहुत अच्छे से बनाया था, और इनका जो वर्णन है, इनकी सुंदरता का वर्णन बनी ठनी का, वो यहाँ पर चित्रों के माध्यम से दर्शाया। तो बनी ठनी को तो एरिक डिकिंसन ने, ठीक है, उन्होंने भारत की मोनालिसा कहा था, और इनके जो है नाम से बनी ठनी पर जो है वो डाक टिकट तक भारत सरकार ने जारी किया है। तो देखिए राजस्थान की कलात्मकता में अजंता शैली का प्रभाव था, ठीक है, इसके साथ साथ जो है मुगल शैली का प्रभाव जो है वो दिखाई देता है। क्यों देता है? ये कला राज दरबारों तक ही सीमित थी, परंतु मुगल साम्राज्य के पतन के साथ ही चित्रकार जो है वो राज्य संरक्षण प्राप्ति के लिए इधर-उधर चले गए। तो औरंगजेब की मृत्यु के बाद जो है, जो मुगल साम्राज्य जो है वो बिल्कुल पतन पर ही था, तो यहाँ के जो चित्रकार जो हैं वो अपनी सुरक्षा के लिए इधर-उधर भागने लगे। तो कुछ जो है राजस्थानी शासकों ने इन्हें जो है वो आश्रय दिया। मुगल चित्रकारों ने स्थानीय कलाकारों व चित्र परंपरा के साथ काम कर एक नूतन शैली को जन्म दिया, जो स्थानीय विशेषताओं के कारण स्वतंत्र शैली के रूप में विकसित हुई। तो इसी वजह से चित्रकारी में हमें मुगल शैली का प्रभाव दिखाई देता है। चित्र शैली से तात्पर्य क्या है? चित्र बनाने के लिए एक विशेष प्रकार का क्या है, तरीका है, ठीक है। राजस्थान में चित्रकला की विभिन्न शैलियां अपनी अलग-अलग पहचान बनाती हैं। विभिन्न रियासतों में विकसित चित्रकला अपनी स्थानीय विशेषताओं के कारण वहां की क्या बन गई, शैली बन गई। विभिन्न शैलियों को, तो ये शैली जो है वो वर्ड हम पढ़ रहे हैं, ये क्या है, टेक्निक है किसकी, चित्रकारी की। विभिन्न शैलियों को रंग, पृष्ठभूमि, विभिन्न पशु पक्षियों आदि की दृष्टि से पहचाना जा सकता था, ठीक है। तो उस चित्र में जो है क्या दिखाया गया है, पशु पक्षी दिखाए गए हैं, या फिर किसी ऐसे विशेष प्रकार के रंग का प्रयोग किया गया है, या वहां पर जो है वो बादलों का चित्र है, या वहां पर स्त्री पुरुष जो है उनको बखूबी दिखाया गया है, उनको देखकर ही पता लगाया जा सकता था कि ये किस शैली के चित्र हैं। जैसे जयपुर अलवर के चित्रों में हरा रंग, जोधपुर बीकानेर के चित्रों में पीला रंग, उदयपुर के चित्रों में लाल रंग, कोटा के चित्रों में नीला रंग और किशनगढ़ के चित्रों में सफेद या गुलाबी रंग व बूंदी के चित्रों में सुनहरे रंग का विशेष प्रयोग हुआ है। तो रंगों से ही हम पहचान लेंगे कि ये कौन सी शैली में बने हुए चित्र हैं।
चित्रों की पृष्ठभूमि में उदयपुर शैली में कदम्ब वृक्ष, किशनगढ़ शैली में केले, कोटा बूंदी शैली में लंबे खजूर के वृक्ष, यानी यहाँ पर जो भी हमें पेड़ दिखाई देते थे, जो भी यहाँ पर फल जो है वो हमें दिखाई देते थे, उससे भी पता लगा सकते थे कि ये किस शैली में बने हुए हैं। तो उदयपुर शैली में तो कदम्ब के वृक्ष जो है वो, किशनगढ़ शैली में केला, कोटा बूंदी शैली में लंबे खजूर के वृक्ष, जयपुर अलवर शैली में पीपल अथवा वट वृक्ष, बीकानेर और जोधपुर शैली में आम के वृक्ष जो है वो बहुत अधिक मिलते हैं। विभिन्न शैलियों में पशु पक्षी भी अलग अलग हैं, ठीक है। तो यहाँ रंग तो अलग ही है, इसके अलावा वृक्ष भी अलग हैं और उसके साथ पशु पक्षी जो है वो भी अलग हैं। जैसे उदयपुर शैली में हाथी दिखेगा, चकोर पक्षी दिखेगा। नाथ द्वारा शैली में गाय ज्यादा दिखाई देगी चित्रों में। जयपुर और अलवर शैली के चित्रों में मोर और घोड़ा दिखेगा और विभिन्न शैलियों में स्त्री पुरुषों की आकृतियाँ जो है वह भी अलग अलग दिखाई देंगी, ठीक है। स्त्री पुरुष की एक ही आकृति ना होकर विभिन्न आकृतियाँ जो है वह भी दिखाई देती हैं। तो जहाँ तक आ, मुझे याद है कि किशनगढ़ शैली की यदि बात करें तो यहाँ के जो चित्र होते थे तो यहाँ आँखें जो होती थी जो नारियों की बहुत नुकीली टाइप की बनाई जाती थी, गर्दन सुराहीदार होती थी, पतली कमर बनाते थे, ठीक है। जो आँखें लंबी कमल पंखुड़ी जैसी आँखें बनाते थे। तो ये जो विशेषताएँ हैं वो भी अलग करती हैं शैलियों को कि इसमें क्या विशेषता है, उस शैली में क्या विशेषता है। किशनगढ़ शैली में बनी ठनी में नारी सौंदर्य को चित्रित किया गया है। आमेर, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर की शैली पर मुगल प्रभाव स्पष्ट झलकता है, क्योंकि यहाँ के शासकों का जो संबंध है वह मुगलों से सर्वाधिक रहा था, ठीक है। प्राय शिकार, मनोरंजन के क्रीड़ाओं व उत्सवों के चित्रों के साथ साथ प्राकृतिक दैनिक जीवन, रीति रिवाज, परंपराओं से संबंधित चित्र भी बनाए गए। संगीत कला। राजस्थान में प्राचीन काल से ही संगीत का प्रचलन रहा है। युद्ध के समय उत्साहवर्धक संगीत की ध्वनियाँ, वाद्य यंत्रों की गर्जना से जोश युक्त वातावरण हो जाता था। यहाँ विविध रागों से युक्त संगीत के साथ साथ श्रृंगार से युक्त मांड राग भी उल्लेखनीय रहा है। यहाँ के शासकों ने संगीतज्ञों एवं गायकी का सदैव सम्मान किया है। अब देखिए, हर तरीके से राजस्थान जो है वह नंबर वन पर आता है, ठीक है। चाहे वो संगीत की बात कर लो, कला की बात कर लो, है ना, और मंदिर हवेलियाँ ये हमने पढ़ ली हैं, इनकी बात कर लो, दुर्गों की बात कर लो। भक्तों ने भी संगीत की विभिन्न राग रागनियों को प्रचलित एवं प्रसारित किया, जिसमें मीराबाई, दादू दयाल, चरणदास, दयाबाई, सहजोबाई इनके नाम भी विशिष्ट रहे हैं। संगीत के विविध घराने भी राजस्थान में विकसित हुए हैं। जन सामान्य के बीच लोक संगीत में संस्कार, उत्सव, पर्व, देवी देवताओं के जागरण और वैवाहिक गीत भी गाए जाते हैं।
तो यहाँ पर कई जो हैं वो घराने जो हैं वह भी राजस्थान में विकसित हुए हैं, जयपुर घराना, उदयपुर घराना। राजस्थान की अनूठी कला और संस्कृति यहाँ के दुर्ग, मंदिर, मूर्ति कला, हवेलियां, छतरियों में देखने को मिलती है, जो हमारी गौरवपूर्ण विरासत है। इस विरासत को अक्षुण्ण रखना हम सबका दायित्व है, यानी कि ये नष्ट ना हो। तो ये चैप्टर complete होता है। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर था, हमें बहुत सारी जो है जानकारी इस चैप्टर से मिलती है। शब्दावली देखिए, स्थापत्य कला का क्या अर्थ है जो बार-बार इस चैप्टर में आ रहा था। इसका अर्थ है भवन निर्माण कला। प्रतिभा यानी मूर्ति, सॉरी प्रतिमा यानी मूर्ति, दुर्गम यानी कठिन रास्ता जहां पहुंचना कठिन हो। भित्ति चित्र, भित्ति कहते हैं दीवार को, तो दीवारों पर जो चित्र बनते हैं उन्हें भित्ति चित्रण कहा जाता है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं अभ्यास प्रश्नों को, ठीक है। इससे ये पता लग जाएगा कि आपने चैप्टर जो है वो अच्छे से पढ़ा है या नहीं, क्योंकि यहाँ पर हर क्वेश्चन का आंसर जिसने दे दिया है इसका मतलब है चैप्टर जो है वो उनको समझ में आया है। निम्न में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? देलवाड़ा का जैन मंदिर आबू पर्वत सिरोही, ये तो बिल्कुल सही है। रणकपुर का जैन मंदिर पाली में, पाली में ही है। एकलिंग जी का मंदिर जयपुर में, ये जयपुर में ही है। जयपुर में है क्या? नहीं, ये जयपुर में नहीं है। ये क्या है? ये तो उदयपुर में है। खाटू श्याम जी का मंदिर सीकर में है, बिल्कुल सीकर में ही है। तो यहाँ पर जो स है वो गलत है। निम्न में से किस दुर्ग का सर्वाधिक भाग कटारगढ़ कहलाता है? आमेर दुर्ग, कुंभलगढ़ दुर्ग, रणथंभौर दुर्ग या जालोर दुर्ग? तो आपके दिमाग में भी फटाफट से आंसर आ ही गया होगा, कुंभलगढ़ दुर्ग। इसका सबसे जो उच्च भाग है वो कटारगढ़ कहलाता है, जहां महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था, हमने पढ़ा था। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। बूंदी में डैश खंभों की छतरी स्थापत्य कला का महत्वपूर्ण उदाहरण है। तो यहाँ कितने खंभों की छतरी थी? चित्र में हमने देखा था चौरासी खंभों की छतरी। बनी ठनी चित्र शैली डैश की प्रसिद्ध शैली है। किसकी है? किशनगढ़ की, ठीक है, किशनगढ़ की प्रसिद्ध शैली है। तो जिस तरीके से मैं फटाफट यहाँ पर आंसर लगा रही हूँ तो इसका मतलब क्या है, चैप्टर जो है वो मैंने कई बार पढ़ लिया है। यही आपको करना है, चैप्टर कई बार पढ़ना है, कोई भी क्वेश्चन आता है फटाफट से आंसर जो है वो दिमाग में आ जाए। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न देखिए, मंदिरों का विकास किस काल से प्रारंभ हुआ? तो हमने पढ़ा था कि गुप्त काल से प्रारंभ हो जाता है मंदिरों का विकास, ठीक है, वहां से ही प्रारंभ था। मूसी महारानी की छतरी कहाँ है? तो ये तो है अलवर में। विजय स्तंभ का निर्माण किस शासक ने करवाया? तो महाराणा कुंभा ने सब सर्वाधिक जो है वो यहाँ दुर्गों का निर्माण करवाया था। विजय स्तंभ, इसे जिसे कीर्ति स्तंभ भी कहते हैं, किसने कराया? महाराणा कुंभा ने। लघु उत्तरात्मक प्रश्न, राजस्थान के प्रमुख दुर्गों के नाम बताइए, किन्हीं दो दुर्गों का वर्णन कीजिए। तो बिल्कुल आप सोचेंगे और आप ही बताएंगे, बहुत सारे दुर्गों के बारे में हमने पढ़ लिया है। राजस्थान में संगीत कला पर टिप्पणी कीजिए, ठीक है, तो ये भी हमने पढ़ लिया है। ये नहीं है कि मैंने आपको ऐसे बोल दिया है तो आप लोग बस इसको यहीं छोड़ देंगे।
इसको वापस देखिएगा चैप्टर में जाकर और देखिएगा कि हमने कौन कौन से दुर्ग जो हैं वो हमने पढ़े हैं, उनमें से कौन से मुख्य दुर्ग जो हैं जिनको हम फटाफट से जो है वो बोल भी सकते हैं, ठीक है, जिनका वर्णन जो है वो हम बिल्कुल बुक को बंद करके भी कर सकते हैं। तो ऐसा आप करिएगा तो ये चीजें जो है वो आपको याद हो जाएंगी। ऐसे ये एक तरीका होता है याद करने का। और देखिए कई बच्चे जो हैं वो ट्रिक में ही डूबे रहते हैं कि हर चीज की ट्रिक निकाल लेंगे। ट्रिक जो है ऐसा होता है कि कई बार कि बहुत सारी ट्रिक जो है वो सब इकट्ठी हो जाती हैं, फिर सब भूल जाते हैं, है ना। तो ऐसा नहीं करना है, चीजों को समझिए, ध्यान में रखिए, बार-बार पढ़िए, तो ये चीजें याद हो जाएंगी। और इसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन जो है संगीत कला पर टिप्पणी लिखिए, तो इसको आप पढ़िएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमने चैप्टर जो है वो सभी complete कर लिए हैं अच्छे तरीके से। जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है दोबारा से देखिएगा, प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.